Ring, ring, ring.
Whatever. Please, sub, sir, uh, I want to reach one million.
You're a superhero. You're a superhero.
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नॉइज़ की SmartWatch अच्छी है या फिर हमारी M C ninety nine pro smart watch अच्छी है। दोनों ही स्मार्ट वॉचेस आपको तीन हज़ार रुपये के अंडर देखने को मिलती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट। दोस्तों, अगर मैं आपसे बात करूँ दोनों स्मार्ट वॉचेस के डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो M C ninety nine pro के अंदर आपको मेटल देखने को मिलता है, साइड में नॉइज़ के अंदर आपको प्लास्टिक देखने को मिलती है और दूसरी तरफ आपको दो बटन देखने को मिलते हैं M C ninety nine pro के अंदर और नॉइज़ के अंदर आपको एक बटन देखने को मिलता है।
किए।
और अगर मैं आपसे बैक साइड के बारे में बात करूं तो पीछे आपको ग्लास की फिनिशिंग देखने को मिलती है M C ninety nine pro smart watch इसके अंदर। नॉइज़ के अंदर आपको प्लास्टिक देखने को मिलती है। स्ट्रैप की क्वालिटी दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के अंदर काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। सिलिकॉन का स्ट्रैप देखने को मिलता है। अगर मैं आपसे डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो दोस्तों मुझे नॉइज़ की डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लगी।
तो
आप दिन में इसको काफ़ी आराम से देख सकते हैं। एम सी नाइन्टी नाइन के अंदर आपको थोड़ी बहुत दिक्कत होगी, मगर दोस्तों दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के अंदर आपको फुल डिस्प्ले देखने को मिलती है। कहीं पर भी आपको लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलता। दोनों स्मार्ट वॉचेस काफ़ी अच्छे से वर्क करती हैं। टच वगैरह में आपको कोई भी दिक्कत वगैरह नहीं होगी।
तो अब बात कर लेते
इस M C ninety nine pro smart watches के स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो इसी SmartWatch के अंदर आपको फुल क्राउन बटन वर्किंग देखने को मिलता है। इस SmartWatch के अंदर आपको जो हार्ट रेट सेंसर देखने को मिलता है वो आपको रियल देखने को मिलता है और बाकी सेंसर इसके अंदर आपको फेक देखने को मिलते हैं। फुल क्राउन बटन वर्किंग देखने को मिलता है, फुल डिस्प्ले देखने को मिलती है। इस SmartWatch के अंदर आपको स्ट्रैप रिमूवेबल देखने को मिलता है और दोस्तों इसका प्राइस आपको दो तीन हज़ार रुपये के अंडर देखने को मिलेगा। तो काफ़ी अमेजिंग SmartWatch है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम नॉइज़ की स्पेसिफिकेशन के बारे में। नॉइज़ कलर फिट कैलिबर के अंदर आपको देखने को मिलती है 1.69 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है, 60 स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, कस्टम वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिलता है, 15 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, stress monitor, sleep monitor, S P O two sensor और उसके साथ साथ आपको हार्ट रेट सेंसर देखने को मिलता है। इस SmartWatch के अंदर आप कॉल वगैरह रिसीव नहीं कर सकते। तो दोस्तों अब आपको इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में से कौन सी SmartWatch लेनी चाहिए और कौन सी SmartWatch हमारी बेस्ट है। तो दोस्तों वैसे तो नॉइज़ की SmartWatch भी अच्छी है, M C ninety nine pro भी SmartWatch अच्छी है, बट दोस्तों हमारी M C ninety nine pro जो SmartWatch है वो है एक चाइनीज़ SmartWatch और हमारी नॉइज़ की जो SmartWatch है वो एक ब्रांडेड SmartWatch है। मगर दोस्तों M C ninety nine pro के अंदर आपको फुल कॉलिंग फीचर देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ आपको फुल कस्टम वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिलता है और क्राउन बटन जो है वो आपको फुल्ली वर्किंग देखने को मिलता है। नॉइज़ के अंदर आपको कॉलिंग फीचर देखने को नहीं मिलता, इसलिए दोस्तों आपको M C ninety nine pro smart watch लेनी चाहिए।
तो
दोस्तों वैसे तो ये दोनों स्मार्ट वॉचेस काफ़ी अमेजिंग है, आपकी मर्जी आप कोई सी भी SmartWatch परचेज़ करो, दोनों स्मार्ट वॉचेस काफ़ी अच्छी हैं। मेरे हिसाब से तो आपको M C ninety nine pro smart watch लेनी चाहिए, काफ़ी अमेजिंग SmartWatch है।